हेलो वीवर्स, आज का design बनाने के लिए हम स्पेशल ट्रिक का यूज़ करेंगे, जिसकी हेल्प से आप बहुत ही इजीली यह design बना सकती हैं। फैब्रिक को हम डबल फोल्ड कर लेंगे और डबल फोल्ड करने के बाद दो दो इंच की लंबाई पर इस तरह से मार्क कर लेंगे और इसे स्ट्रेट लाइन के साथ अच्छे से हाईलाइट करेंगे। इसके बाद फैब्रिक को सेंटर से लेते हुए दो दो इंच की मार्किंग हम फिर से कर लेंगे। फैब्रिक को फोल्ड करने का फ़ायदा यह होगा कि दोनों साइड हमारी मार्किंग एक साथ ही हो जाएगी। इसे भी अच्छे से ऐसे हम स्ट्रेट लाइन के साथ हाईलाइट करेंगे और फैब्रिक को ऐसे ही हम दो इंच की लंबाई तक कट कर लेंगे। दोनों साइड से एक साथ ही हमारा फैब्रिक कट हो जाएगा और हमारे फैब्रिक का कट इस तरह से आया है। साइड से हम इस फैब्रिक को कट कर लेंगे जो हमारा एक्स्ट्रा फैब्रिक था। अब हमें अपने फैब्रिक को इस तरह से फोल्ड करना है ट्रायंगल की शेप में। वन फोल्ड करेंगे, इसके बाद हम डबल फोल्ड करेंगे और यहाँ पर सिलाई लगाएंगे। इससे आप बहुत ही ईजिली ट्रायंगल शेप वाला design बना सकती हैं। आपको अलग से फैब्रिक का यूज़ करना नहीं पड़ेगा। तो ईजिली गाइज आप इस तरह से इस ट्रिक की हेल्प से यह design बना सकती हैं। स्टेप बाय स्टेप हम पूरे फैब्रिक पर यह design बना लेंगे। इस तरह का design आप ट्राउज़र, स्लीव या फिर दामन पर भी बहुत ही ईजिली बना सकती हैं। Guys neck design, sleeve design and trouser design से रिलेटेड video आपको चैनल पर मिलेगी। अगर आप देखना चाहते हैं तो चैनल पर विजिट जरूर करें। यह हमारा बैक साइड होगा, फ्रंट साइड हमारा इधर आएगा। अब एक सेंटीमीटर का गैप रखते हुए या फिर डेढ़ सेंटीमीटर का हम फ्रंट साइड में इस तरह से पिंटक्स बना लेंगे। इस design को हमें थोड़ा सा अट्रैक्टिव बनाना है। इसके बाद फिर से हम एक सेंटीमीटर का गैप रखेंगे और एक और पिंटक्स बनाएंगे। आई थिंक गाइज आपको हमारी यह ट्रिक काफ़ी पसंद आई होगी, तो जल्दी से video को लाइक करें और हमारे चैनल को subscribe करें। इसके बाद हम डेढ़ इंच का एक्स्ट्रा मार्जिन रखते हुए फैब्रिक को इस तरह से कट कर लेंगे। फैब्रिक को कट करने के बाद अब हम इन दोनों फैब्रिक के सेंटर में यह जॉइंट वाली लेस को अटैच करेंगे। सबसे पहले हम design वाले फैब्रिक के साथ फ्रंट साइड पर इस तरह से रखते हुए इस लेस को अटैच कर लेंगे। गाइज हमें कमेंट्स बॉक्स में अपने कमेंट जरूर भेजें कि आपको यह design कैसा लगा और आप किस टाइप के design देखना पसंद करेंगी। इसके बाद इसे अंदर की तरफ फोल्ड करेंगे और किनारी पर एक और सिलाई कर कर इसे अच्छे से फिनिशिंग देंगे। फ्रंट साइड पर आप सिलाई ज़रूर करें, इससे फैब्रिक में फिनिशिंग आती है। अब इस फैब्रिक को हम अपने ट्राउज़र या स्लीव के साथ अटैच करेंगे और फिर से इसी प्रोसेस को दोहराएंगे। तो गाइज अगर आप इस तरह के designs और देखना चाहते हैं तो चैनल पर विजिट ज़रूर करें और बेल आइकन को प्रेस करना तो बिल्कुल ना भूलें, ताकि हम जब भी video अपलोड करें आप उससे हेल्प उठा सकें। Design हमारा इस तरह से कंप्लीट होगा। इसके बाद हम दो पिंटक्स ऊपर की साइड भी बना लेंगे। चलिए आपका टाइम वेस्ट ना करते हुए पिंटक्स को तैयार कर लेते हैं। और हमारा यह ब्यूटीफुल सा सिंपल सा design इस तरह से बनकर तैयार है। इस तरह का design आप ट्राउजर के साथ बनाएं तो वो भी बहुत ही ब्यूटीफुल लगेगा। इसे आप थोड़ा सा और अट्रैक्टिव बना सकती हैं ऊपर की साइड इसमें लेस को अटैच करके।